बिजली की समस्या को लेकर पहुंचे ढवारसी ग्रामीण पावर हाउस पर दिया धरना। जनपद अमरोहा तहसील हसनपुर के ग्राम पंचायत ढवारसी पावर हाउस पर ग्रामीणों ने दिया धरना। बिजली की समस्या को लेकर ग्रामीणों का कहना है कि आए दिन हमें बिजली की समस्या का सामना करना पड़ता है और बिजली पावर हाउस के अधिकारी और कर्मचारी हमारी समस्या का समाधान नहीं कर पाते और ज़्यादा झूठा आश्वासन हमें मिलता है। हम इसलिए अपनी समस्याओं को लेकर आज पावर हाउस पर धरना प्रदर्शन देने आए हैं। इस मौके पर केशव परवेज जी जो धरने पर मौजूद, उनसे बात करने पर उन्होंने कहा कि अगर 2 बजे तक हमारी समस्या का समाधान नहीं हुआ तो हम 2 से भूख हड़ताल पर बैठेंगे। इसकी जिम्मेदारी बिजली विभाग के अधिकारियों की होगी। इस मौके पर कैसर परवेज, बाबू सैफ़ी, सरफराज अहमद, मोहम्मद रागिब, दानिश बुद्धन सैफ़ी, साजिद दिल, पुकार खान, हाजी जमील, भूरे सैफ़ी, अकरम, हाजी शकील आदि सैकड़ों लोग धरने पर मौजूद हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं samar india और मैं आपके साथ प्रमोद सागर। मैं बता दूं कि बिजली की समस्या को लेकर तरह तरह के ज्ञापन भी लोगों को अभी तक समस्या बनी हुई है और सरकार पूरी तरीके से समाधान बिजली का कर रही है, लेकिन फिर भी कहीं कहीं दिक्कतें बहुत तकड़ी हैं, ज़्यादा देखने को मिल रही हैं। और इसी समस्या का समाधान के लेकर और जो आज लोगों में बिजली के लिए उत्साह ज़्यादा आक्रोश है, उस आक्रोश के लिए आज हम आए हैं जिला अमरोहा तहसील हसनपुर की जो ग्राम पंचायत है ढवारसी, जो पावर हाउस है, और यहाँ पर देखते हैं कि काफ़ी लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं और क्या इनकी समस्या है और अपनी क्या इनकी समस्या है, इससे हम जानकारी करेंगे और क्यों कब से बैठे हैं और क्या इनकी मांग है। हाँ जी, आप अपना नाम बताएंगे जी।
मेरा नाम कैसर परवेज।
जी, क्या आज इतने लोग यहाँ पर क्यों बैठे हैं? यहाँ पर
बिजली की समस्या को लेकर बैठे हुए हैं।
क्या समस्या है बिजली की?
करीब 15 दिन से एक मोहल्ले में सप्लाई नहीं है। जो मोहल्ला चौधरियान और मोहल्ला सैफियान में करीब 15 दिन से बिजली के लिए लोग तरस रहे हैं। लोग जानवर पानी के लिए तरस रहे हैं, आदमी पानी के लिए तरस रहे हैं और ये समस्या गर्मी में
जी तो मतलब हाँ जी, आप बताइए, ये यहाँ पर 15 दिन से बिजली नहीं है, आपने इसकी कहीं की इसकी शिकायत करी कहीं अधिकारी को?
सभी लोगों से शिकायत की जा रही है बार बार, जेई साहब से, एसडीओ साहब से, कोई भी सुनवाई इस पे नहीं हो रही है। सभी लोग झांसा दे रहे हैं,
ओवरलोड का बहाना करते हैं,
ओवरलोड का बहाना करके वही ट्रांसफार्मर ला के दे देते हैं जो फुके हुए होते हैं या आके चलते नहीं है।
मतलब आपने अपनी समस्या का समाधान एसडीओ साहब तक बता दिया, लेकिन उसका कोई समाधान नहीं हो रहा। तो यहाँ पर हाँ जी, आप हाँ जी बताइए जी, आप बताइए, आप भी धरने में हैं?
जी हाँ, मैं धरने में, साजिद नाम है।
कितनी देर से बैठे हैं आप यहाँ पर?
यहाँ लगभग हम सुबह से बैठे हुए हैं।
सुबह से। तो आपने अधिकारी को बताया?
अधिकारियों को बताया, लेकिन 3-4 महीने से तो केबल खराब है और अब लगभग 15-20 दिन से लेकर ट्रांसफार्मर आता है और फूक जाता है, 10 मिनट नहीं चल पाता।
जी,
लोगों की समस्या इतनी बनी हुई है कि नहाने को पानी नहीं है, न पीने को, बहुत ज्यादा परेशान है पब्लिक।
तो अधिकारी क्या कह देते हैं?
अधिकारी तो झांसा देकर चले जाते हैं, जैसा
पुराना ट्रांसफार्मर लाते हैं।
पुराना रिपेयर करके पुराना ट्रांसफार्मर ले आते हैं जो कि 10 मिनट नहीं चलता। अगर इस समस्या का समाधान नहीं होगा तो कैसा परवेज 2 बजे के बाद में भूख हड़ताल पर बैठ जाएगा, जो शुगर का मरीज है, जिसकी जिम्मेदारी विद्युत अधिकारियों की, प्रशासन की होगी।
देखिए 2 बजे तक का अल्टीमेट दिया है। ये केशव परवेज जी हैं जो इस समय धरने पर बैठे हैं और कह रहे हैं कि अगर 2 बजे तक अगर बिजली का समाधान नहीं हुआ, नहीं बिजली का समाधान नहीं हुआ या अधिकारी अभी तक अधिकारी नहीं आए, अच्छा समस्या का समाधान नहीं हुआ तो ये बता रहे हैं कि डायबिटीज के मरीज भी हैं तो धरने पर बिल्कुल भूख हड़ताल करने के लिए तैयार है।
नहीं, हमारी समस्या का समाधान।
हाँ जी, इधर आइए, इधर आइए जी। हाँ जी, आप क्या कहते हैं, ये भूख हड़ताल करेंगे, आप क्या कहना आपका?
हम भी इनके संग भूख हड़ताल पर बैठेंगे। और 15-20 दिन से लाइट बिल्कुल ही नहीं आ रही, 10-5 मिनट चले उसके बाद में क्या करना, लाइट खत्म हो।
नहीं, सरकार तो पूरे समस्या का इस समय समाधान के लिए जुटी हुई है और कहती है 18 घंटे बिजली गांव में दे रहे हैं,
हाँ, पूरी नहीं, हाँ नहीं आ पा रही, बस ज़्यादा से ज़्यादा 4-5 मिनट चला और ट्रांसफार्मर फूक जाता है।
तो ट्रांसफार्मर क्यों हो जाता है, ज्यादा लोड है उस पर
लोड का तो बहाना है इस बात का, लोड होगा तो देखें आप यहाँ के
का बहाना है, जय साहब की कमी है, ये जय साहब बिल्कुल ध्यान न दे रहे इस चीज पर, ना तो केबल चेंज कराया है ना ही।
जी। मतलब आपको कहाँ पर ऐसा लगता है ये ढोल फूक जाता है, ओवरलोड हो जाता है, कहाँ पर कुछ ऐसा क्या लगता है आपकी नजरों में क्या होना चाहिए?
न ऐसा दिखाई ना दे रहा कहीं भी।
गाँव से चंदा इकट्ठा कर करके दे रहे हैं।
ये तो गांव से चंदा कर कर के इकट्ठा करके दे रहे हैं।
1000 रुपये ढोल चढ़ाने के लेना है ये लेना।
तो अभी बात कर रहे थे यहाँ पर भूख हड़ताल तक करने को लोग तैयार हैं, और क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है ढोल जो आता है उसको नया ढोल यहाँ पर उपलब्ध नहीं हो पाता है। बता रहे हैं कि रिपेयर करके वही ढोल यहाँ पर चढ़ा दिया जाता है, सप्लाई उस दिन चलता है और उसके बाद वो समस्या पनप जाती है। तो 15 दिन बताए, 15 दिन तक यहाँ पर लाइट इस मोहल्ले, 2 मोहल्ले ऐसे हैं जो 15 दिन तक लाइट के दर्शन तक नहीं हुए हैं। अभी जैसे कि यहाँ पर धरना लगा और मैंने बात करी यहाँ पर धरना देने वालों से लग रहा है और धरना वालों से मैंने बात करी है, उन्होंने अपनी समस्या बताई है और 2 बजे से अल्टीमेट दिया है कि अगर 2 बजे तक हमारी समस्या का समाधान नहीं हुआ तो हम भूख हड़ताल करेंगे। और यहाँ पर माता बहनें भी हैं और मैंने इनसे भी जानकारी करी है कि ये बता रही है कि 15 दिन से बिजली तक इनके घर में नहीं आ रही, 15 दिन से बिजली नहीं आ रही, बिल आप पूरा दे रही है, जय बिजली घर तक आई अपनी शिकायत लेकर आप,
हाँ? देखिए तुम अगर हाँ 15 दिन से और बढ़कर और ज्यादा हाँ, पूरा दे रहे। हाँ हाँ नहीं हाँ, अरे तो मेरा कोई हो तो नहीं तो हूँ नहीं सब।
तो कहीं बिजली वालों से आए कि कहीं जय हिसाब से बताया तुमने,
हाँ तो ये सब आज ये सभी यार। हाँ नहीं इन्होंने सब नहीं करा नहीं।
सबने कहा, लेकिन 15 दिन से कोई बिजली नहीं आ रही।
हाँ हाँ, नहीं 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 अपने मोहल्ले में ही ना हमारे में और नहीं हम तो सरकारी नल से बिजली में भर रहे हैं मस्जिद में से पीने से।
तो समस्या यहाँ पर ज्यादा पड़ रही है क्योंकि 15 दिन से यहाँ पर बिजली नहीं आ रही।
हमें बहुत।
और सबसे ज्यादा जो हमारे चैनल को देख रहे हैं, सबसे ज्यादा हमारे चैनल को लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए और ज्यादा से ज्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। samar india जो सटीक और सही खबर आप तक पहुंचाने का काम कर रहा है। तब तक अगली वीडियो तक के लिए नमस्कार। केबल किस बात पर काटा?
इस बात की मुझे क्या पता, मैंने तो जब लाइट देखी है कि घर बच्चे परेशान हो रहे हैं, लाइट देखी तो लाइट ही ना घर, और फिर केबल देखा मैंने, ये तार छूट गया होगा भी तो केबल ना तो मेरा केबल खींच लिया सारा।
मतलब किसने कहता बिजली वालों ने?
अब मुझे क्या पता किसने खींचा, मैं किसी को देखती तो मैं बताती, बिजली वालों ने खींचा होगा जब इन्होंने तार कटवाया तो मेरा।
क्यों ना कटवा और क्यों तार कटवाया मेरा?
क्या बिल जमा नहीं करा कैसे?
इनकी ताकत क्या हुई तार कटवाने की?
तुम बताइए, तुम्हें धरने में आई है, तुम्हारी क्या क्या बात है तुम?
हाँ हाँ हाँ, देखो सुनो, हम 15 दिन चौकस हो गए
जी इधर करिए बात। जी
घर में ढोर भी पड़ रहे हैं,
और घर में न बिजली
जी,
बच्चे भी हैं घर में।
और नहीं पानी का और नहीं चांदना, और मैं तो रात गिर गई दो फेरे अन्नी धुंधी वैसे हूँ, और मेरे यहाँ ने से बाल के पोती पोती,
उतार हो लिया केबल।
आप बिल भी बराबर दे रही हैं आप,
और बिल बिल जाकर देख लो, अब भी देख आओ।
मतलब 15 दिन से आपके यहाँ लाइट नहीं आ रही, तो आपने अपनी बात रखी है जेई साहब को, किसी को बताया?
हाँ नहीं हाँ, तो रखी जय सारी बेल मेरे को है नहीं कर ली हूँ कि नहीं भाई आई हो रहा, बताओ मैं इकल्ली आई हूँ।
मुस्लिम का है, जहां पर ये ट्रांसफार्मर ख़राब हो रहा है। तो मैं शासन से, प्रशासन से,
नहीं तो इस बात को लेकर जो इस समय धरना प्रदर्शन हो रहा था और आप राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी हैं, तो आप इस समस्या को लेकर आप अधिकारियों से ही बात आप करिए और जो पदाधिकारी हैं भारतीय जनता पार्टी के तो वहां तक भी पहुंचाने का काम करेंगे।
देखिए, मैंने पदाधिकारी जो हैं, राज्य मंत्री जी को भी अपने गांव की समस्या को बताया है। पिछले 2 दिन पहले मैं लखनऊ से आया हूं, 3 दिन मैं लखनऊ में रहा। मैंने उनके ऑफिस में उनको बताया कि हमारी ये समस्या है। उन्होंने कहा कि इस समस्या का समाधान होगा और वो समाधान किस तरह से हो रहा है वो भी मैं आपके माध्यम से जनता को बताना चाहता हूँ। 250 केवी का ट्रांसफार्मर का हमने प्रावधान रखा है।
मतलब आपने 250 केवी का राज्य मंत्री जी को भी अवगत करा दिया।
250 के राज्य, हाँ, राज्य मंत्री जी मोहम्मद दानिश आजाद अंसारी जी को अवगत कराया है। 250 केवी का ट्रांसफार्मर हमने अप्रूव कराया है, जिसमें दानिश जी का पूरा सहयोग है, हमारी भारतीय जनता पार्टी का पूरा सहयोग है और वो एक्शन साहब के यहाँ से अप्रूव हो गया है। अब हम एससी अमरोहा को भिजवा रहे हैं, वहाँ से फिर एमडी के यहाँ जाएगा। मैं उसको फॉलोअप कर रहा हूँ अपने व्यक्तिगत तौर पे, अपनी गाड़ी से, अपने खर्चे से मैं उसको फॉलोअप कर रहा हूँ और मैं बहुत जल्दी उसको कराने वाला हूँ। दूसरी चीज़ ये है कि हमें एक दूसरे का सहयोग करना चाहिए। पार्टी हमारी ये कहती है कि मोदी जी का, योगी जी का सपना है कि जितने भी पसमंदा हैं, मुस्लिम हैं, वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े। तो मैं एक मैसेज यही पहुंचाना चाहता हूं संबंधित अधिकारियों को कि अगर आप इस मामले में सहयोग नहीं करेंगे तो जो मुस्लिम हमारे साथ जुड़े हैं वो भी हट जाएंगे और जो मुस्लिम जुड़ने वाले हैं वो भी नहीं जुड़ पाएंगे। इस बात को वो अपने जहन में रखें, अपने दिमाग में रखें और इस काम को आगे बढ़ाएं। हाँ, एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि एसडीओ हसनपुर विद्युत डिपार्टमेंट विनेश, क्या नाम है उसका, दिवेश कुमार, उसने हमें कोई कोऑपरेट नहीं किया।
जी
दिवेश कुमार कोई फ़ोन भी नहीं उठाता है। उसको अगर हम फ़ोन करते हैं तो वो फ़ोन भी नहीं उठाता है। उसके पास में नंबर सेव किसी का नहीं करता है। एक दिन मैंने उससे कहा कि आपका नंबर सेव क्यों नहीं है, तो बोले साहब आपका नंबर सेव नहीं है मेरे पास में, इसलिए मैंने फ़ोन नहीं उठाया। तो क्या आम आदमी अगर फ़ोन करेगा तो उसकी समस्या को वो नहीं सुनेगा?
जी जी, तो सरकार तो कहती है आम आदमी की समस्या के लिए अधिकारी बैठा है।
समझ रहे हो? योगी जी का, हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी जी का सीधा आदेश है कि 24 घंटे के अंदर अंदर तुरंत समाधान किया जाए।
जी जी, मुख्यमंत्री जी का सीधा आदेश है। जी
तो मैं शासन प्रशासन को अवगत कराना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति को ध्यान में रखते हुए जो मुख्यमंत्री जी के बहुत सख्त आदेश हैं कि लाइट कहीं भी गायब नहीं होनी चाहिए। तो मेरी बात आपके माध्यम से मैं एसडीओ हसनपुर दिवेश को पहुंचाना चाहता हूं कि वो सुधर जाएं और वो जनता का साथ दें, जनता का काम करें। यदि वो ऐसा नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ धरना प्रदर्शन करने में।
देखिए, अभी बात हो रही थी जो अखिल भारतीय मुस्लिम पसमांदा मंच के जो मुस्लिम मंच है, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष तस्लीम अहमद उर्फ मोनी चौधरी जी, और उन्होंने जो प्रदेश सरकार में राज्य मंत्री हैं माननीय मोहम्मद दानिश आजाद अंसारी जी, उनसे भी मिलकर अपनी गांव की समस्या का समाधान इन्होंने रखा है। और इन्होंने एक बताया है कि जो हसनपुर एसडीओ हैं वो किसी का भी फोन बता रहे हैं, इनका फोन तक नहीं उठाते। जब वो फोन तक रिसीव नहीं कर पा रहे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जी का, तो आम जनता का फिर वो कैसे फोन रिसीव करेंगे। तो ये उन्होंने बताया है। और ज़्यादा से ज़्यादा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को कमेंट करिए हमारे चैनल पर, और ज़्यादा से ज़्यादा।